Hello learners, welcome to my YouTube channel ruchika education hub. Student, हम UGC net paper 2 का जो है थर्ड यूनिट पढ़ रहे हैं। उसमें हमने guidance and counseling को स्टार्ट किया था। Guidance वाला पार्ट हमने पढ़ लिया है, जिसका लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसको देख सकते हैं। और आज हम जो करेंगे वो है Counselling वाला पार्ट, जिसमें हम उसका Counselling का मीनिंग, प्रिंसिपल और टाइप को जो है वो डिटेल में पढ़ेंगे आज। Counselling, Counselling कहते हैं एक ऐसी सर्विस है जो हम प्रोवाइड करवाते हैं किसी भी इंडिविजुअल को जिसको कोई प्रॉब्लम है, प्रोफेशनल प्रॉब्लम है, एजुकेशनल प्रॉब्लम है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम है और वो उससे वो बाहर आना चाहता है। ठीक है, मीन्स Counselling एक ऐसी सर्विस है जो किसी इंडिविजुअल को तब प्रोवाइड की जाती है जब उसको कोई प्रॉब्लम है और वो उस प्रॉब्लम से बाहर निकलना चाह रहा है। ठीक है, Counselling जो है बेसिकली उसके लिए टू पर्सन्स की जरूरत पड़ती है हमें, राइट। एक है हमारा काउंसलर, ठीक है, जो कि Counselling प्रोवाइड करवाएगा, और दूसरा काउंसलिंग जिसको Counselling की जरूरत है, ठीक है, जिसको Counselling की जरूरत है, या उसको आप क्लाइंट भी कह सकते हैं, ठीक है, कि एक ऐसा इंसान जिसको Counselling की जरूरत है, राइट। इसको हम कार्ल रॉजर की जो डेफिनेशन है उसके थ्रू समझेंगे। Counselling is a service of a direct contact with the individual. ठीक है, कहते हैं Counselling क्या है? A series of direct contact के सीरीज में एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट होते हैं किसके साथ? इंडिविजुअल के साथ, जिनका एम होता है, ठीक है, कि उसको असिस्ट करना in changing his attitude and behaviour, उसके एटीट्यूड और बिहेवियर को चेंज करना। ठीक है, कि Counselling क्या है? सीरीज ऑफ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट्स है जो कि इंडिविजुअल का के साथ हम करते हैं। कौन करता है? काउंसलर करता है काउंसलिंग के साथ, ताकि उसके बिहेवियर में जो है वो चेंज लाया जा सके। ठीक है, देखो बेटा, हमने Guidance पढ़ी थी ना, ठीक है, Guidance जो है वो एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है। ठीक है, Guidance जो है ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है, और Guidance के अंदर ही जो है हम जो है वो Counselling जो है हम प्रोवाइड करवाते हैं किसी को। ठीक है, कि जब हम Guidance दे रहे हैं किसी इंसान को तो हमें लगता है कि इसको ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, ठीक है, पर्टिकुलर प्रॉब्लम है, तो उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो है आप Counselling जो है वो प्रोवाइड करवाते हो किसी को। ठीक है, तो उसके लिए कुछ Basic Principles हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ एक्सेप्टेंस। मींस क्या करना है, सबसे पहले अपने जो क्लाइंट है, जो काउंसलरी है हमारा, उसको हमने क्या करना है, एक्सेप्ट करना है, है जैसा वो है, right, physically, psychologically, socially, emotionally, जैसा भी वो इंसान है, ठीक है, और जैसे भी उसकी कल्चरल कंडीशंस है, उसको ऐसे एक्सेप्ट करना है। आप उसमें कुछ भी चेंज करने नहीं जाओगे पहले, राइट। पहले आप क्या करोगे, उसको एक्सेप्ट करना है उसको। फिर है प्रिंसिपल ऑफ कम्युनिकेशन। आप क्या करोगे, कम्युनिकेट करोगे उसके साथ, चाहे वो आप वर्बली कम्युनिकेट करो उसके साथ या फिर नॉन वर्बल बिहेवियर इस्तेमाल करो, बट क्या करना है आपने उसके साथ कम्युनिकेट करना है। फिर आएगा next principle, principle of empathy. Empathy means आप उस इंसान की जो भी प्रॉब्लम है उसको उसी की तरह समझो कि जैसे प्रॉब्लम उसको लगती है वैसे उसको आपके अंदर वो एबिलिटी होनी चाहिए कि आइडेंटिफाई करना उस पर्सन की उस प्रॉब्लम को, राइट। फोर्थ है हमारा principle of respect of individual, कि हमें हर एक इंडिविजुअल की फीलिंग को जो है रिस्पेक्ट करना है, ठीक है, उसको इंटीग्रल पार्ट बनाना है उस Counselling प्रोसेस का, राइट। नेक्स्ट है principle of non judgmental attitude, कि आपको जजमेंटल नहीं होना है उसको लेकर, ठीक है, उसको क्रिटिसाइज नहीं करना है, कमेंट नहीं करना है नेगेटिवली रिगार्डिंग क्लाइंट कंप्लेंट्स, कि क्लाइंट जो भी कंप्लेंट कर रहा है उसके प्रति आपको नेगेटिव एटीट्यूड नहीं रखना है, उसको क्रिटिसाइज नहीं करना कि नहीं आप तो ऐसे बात कर रहे हैं वैसे बात कर रहे हैं, राइट। जैसे वो अपनी प्रॉब्लम सुना रहा है, जैसे अपनी प्रॉब्लम बता रहा है, उसको एज इट इज लेना है, उसके लिए कोई जजमेंटल नहीं हो जाना है आपको। नॉन जजमेंटल हुए बिना जो है आपने उसकी हेल्प करनी है, राइट। नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी, मींस आपको क्या करना है, उसकी जो भी आपको वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा, रहा है उसको कॉन्फिडेंशियल रखना है कि उसका नाम क्या है, ठीक है, उसकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, उनको सीक्रेट रखना होता है, राइट। ऐसा नहीं है कि कोई इंसान जो आपके पास Counselling के लिए आया है और आप सबके साथ उसको डिस्क्लोज कर रहे हो कि ये पर्टिकुलर इंसान था, ये पर्टिकुलर प्रॉब्लम है और उसको ये ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो ऐसे क्या होगा, कंटिन्यूटी टूट जाती है, आपका कॉन्फिडेंस उस इंसान का आप पे नहीं रहता और फिर वो अपनी जो पर्सनल प्रॉब्लम लेके आया है वो आपके साथ डिस्कस नहीं करेगा, वो सॉल्व नहीं हो पाएँगे, राइट। किस पे काम करता है, कॉन्फिडेंशियलिटी पे काम करता है। नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ इंडिविजुअलिटी, ठीक है, कि ट्रीट करना है हर एक क्लाइंट को as a unique and respect his problem, कि एक यूनिक पर्सन की तरह की अच्छा कि ये अलग इंसान है, इसकी यूनिक प्रॉब्लम है, ये अलग है, राइट, और उसकी प्रॉब्लम को रिस्पेक्ट करनी कि इसको प्रॉब्लम है इसलिए वो आपके पास आया है। लास्ट प्रिंसिपल है principle of non emotional involvement, कि आपको इमोशनली उसके साथ इन्वॉल्व नहीं होना है, राइट। कि अगर प्रॉब्लम सुनाते सुनाते वो रो रहा है तो आप भी उसके साथ रोने नहीं बैठ जाएगा, कि जो काउंसलर या जो काउंसलर है वो रोने नहीं बैठ जाएगा, वो क्या करेगा, उसको सुनेगा और उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेगा। तो आपको इमोशनल इन्वॉल्वमेंट जो है वहां पे नहीं दिखानी है, राइट। अब इसके Types को देख लेते हैं। थ्री टाइप की Counselling होती है। First is directive, second is non directive and third is elective, right. तीनों को स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। सबसे पहली है डायरेक्टिव। Directive Counselling में जो काउंसलर होता है, ठीक है, जो काउंसलर है वही रोल जो है उसका मेन होता है, ठीक है, उसका एक्टिव पार्टिसिपेशन होती है ज्यादा। काउंसलर जो होता है वो ज्यादा एक्टिव होता है, ठीक है, ज्यादा डोमिनेटिंग होगा वो।
ठीक है, क्योंकि देखो वही ज्यादा जो है बात करेगा, वही चीजों को बताएगा, राइट। जो काउं-, जो Counselling है या जो क्लाइंट है आपका, ठीक है, वो अपनी प्रॉब्लम बताएगा, थोड़ा बहुत सुनेंगे आप, और उसमें क्या है, वही जो काउंसलर है वो ज्यादा एक्टिव पार्टिसिपेट करता है, वो अथॉरिटेटिव नेचर का होगा इसमें, ठीक है, इसको अथॉरिटेटिव टाइप भी कह सकते हैं। इसमें डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट जो है वो कम देखने को मिलेगा कि दोनों बात करें, ठीक है, इक्वल बात करें, ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो काउंसलर है वो ज्यादा बात करेगा, ज्यादा एक्टिव रहेगा, वही चीजों को ज्यादा समझाएगा, बताएगा। यहाँ पे जो छोटी मोटी बात उसकी प्रॉब्लम सुन ली गई है, उसके बाद सारा का सारा काम जो है वो काउंसलर का रहता है, ठीक है, इसीलिए इसको अथॉरिटेटिव नेचर का कहते हैं और इसको काउंसलर सेंटर कहते हैं, ठीक है। ये क्लाइंट सेंटर नहीं है। अक्सर पेपर में अगर पूछ ले जाए कि कौन सी काउंसलर सेंटर है, तो Directive counseling जो है वो हमारी काउंसलर सेंटर है, ठीक है, इसको हम काउंसलर सेंटर भी कहते हैं, ठीक है। और इसको दिया किसने था, कौन थे इसके प्रोफाउंडर, विलियमसन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी non directive counselling. Non directive counselling means ये जो है हमारी क्लाइंट सेंटर Counselling है। इसमें जो क्लाइंट है वो ज्यादा एक्टिव रहता है, ठीक है, वो ज्यादा एक्टिव रोल प्ले करता है, ठीक है, यही ज्यादा बात करेगा। और जो काउंसलर है वो थोड़ा थोड़ा पैसिव कह सकते हो आप, ऐसा नहीं कि वो पैसिव है, लेकिन वो दोनों इक्वल बात करेंगे, ठीक है, कि दोनों की जितनी जरूरत है वो उतना बात करेंगे, दोनों को फ्रीडम है बात करने की, काउंसलर को भी और Counselling जो है वो भी अपनी पूरी प्रॉब्लम जो है वो एक्टिवली बताएगा, सारी प्रॉब्लम जो वो सुनाता है, ठीक है। तो in this type of counselling student is provided a great opportunity for free expressions in which he she could give information to counsellor completely, ठीक है। ये क्या है, फ्री एक्सप्रेशंस देते हैं, आपको अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप फ्रीली अपनी बात को कह सके। तो उससे क्या होगा, जो काउंसलर है वो कंप्लीटली आपकी इंफॉर्मेशन को ले पाएगा, ठीक है। In this type of counselling counselling student work with counsellor, ठीक है, नॉट अंडर हिम, ठीक है, उसके साथ काम करते हैं कि तो उसके नीचे काम नहीं कर रहे। जैसे हम डायरेक्टिव में क्या था, उसके अंडर काम हो रहा है, यहाँ पे क्या है, उसके साथ काम कर रहे हैं। It is democratic in behaviour, ठीक है, वो क्या है, डेमोक्रेटिक बिहेवियर की होती है, where counsellor counselling develops further insight, a more complete and accurate understanding of the problem, ठीक है। जो काउंसलर होता है कहते हैं वो ज्यादा कंप्लीट और एक्यूरेट अंडरस्टैंडिंग रख पाता है उस प्रॉब्लम के प्रति, क्योंकि बच्चा जो है या जो भी प्रॉब्लम बताने वाला इंसान है, जो क्लाइंट है, वो अपनी प्रॉब्लम को अच्छे से बता रहा है, ठीक है। Student, since student play an central role in it, so we can say it is a client center counselling, ठीक है, क्योंकि इसमें जो बच्चा है या बच्चे की जब आप कोई भी क्लाइंट ले लो, उसको क्या है, वो मेन सेंटर पे रह रहा है, सेंटर पे रह रहा है, तो इसलिए वो कैसी कैसी Counselling है हमारी, क्लाइंट सेंटर Counselling, ठीक है। तो नॉन डायरेक्टिव को हम और क्या कहते हैं, क्लाइंट सेंटर Counselling, और इसके प्रोफाउंडर थे कार्ल रॉजर, ठीक है।
पहली वाले के विलियमसन थे, दूसरे वाले के कार्ल रॉजर, ठीक है। थर्ड है हमारी इलेक्टिव Counselling. इसमें जो है अब इसमें दोनों तरह की आ जाएंगी, इलेक्टिव वाले में डायरेक्टिव भी आ जाएगी और नॉन डायरेक्टिव भी आ जाएगी, राइट। इसमें दोनों तरह की Counselling का जो है आप मिक्स कह सकते हैं, ठीक है। In this type of counselling, counsellor offer many alternative solutions of the problem from which student could select the most appropriate one, ठीक है। इसमें क्या कर रहा है, कहते हैं काउंसलर जो है बहुत सारे सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर रहा है और बच्चा अपनी मर्जी से जो चूज कर सकता है, right. Counsellor has the need to individualize his her view at the time of counselling. Counsellor has the effect of counselling on student on his mind, ठीक है। काउंसलर का इफेक्ट भी दिख रहा है और साथ साथ में वो ऑप्शंस भी दे रहा है, ठीक है ना। तो दोनों तरह की होगी। डायरेक्टिव में क्या है, जो काउंसलर ज्यादा डोमिनेटिंग रहता है तो वहाँ पे क्या है, वो अपना इफेक्ट डाल रहा है बच्चों के माइंड के ऊपर, लेकिन साथ में वो प्रॉब्लम्स के बहुत सारे सोल्यूशंस भी दे रहा है। तो नॉन डायरेक्टिव भी है कि बच्चों पे भी वो चीज छोड़ रहा है कि मैंने आपको सोल्यूशंस दे दिए ये ये ये, आप इसमें जो आपको अप्रोप्रिएट लग रहा है उसको आप चूज कर लो, ठीक है। A teacher should use this type of counseling according to the need and nature of the student as well as the problem, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग वो काम करते हैं, ठीक है। उसको दिया था थॉर्न, थॉर्न ने, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज हमने Counselling, उसके प्रिंसिपल और उसके Types को अच्छे से पढ़ा है, ठीक है। I hope ये टॉपिक आपके लिए हेल्पफुल रहेगा एग्जाम में, और प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and have a nice day.